जैश्री महांकाल, जैश्री महांकाल दोस्तंब सभी का आपके अपने चनल में आपका एक बर फिर से बहुत स्वागत थे और आपका बहुत बहुत आभारे गीता के द्वारा बताये गए वो संकेत साथ कि हमारे जिवन में अच्छे दिन आने से पहले हमें यह साथ संकेत मिलते हैं यह साथ संकेत कौन से हैं? कैसे हैं? इन सभी पर इस 3 मिनट 18 सेकंड के वीडियो में हम बात करेंगे और इससे जानने के बाद आप ये जान पाएंगे कि आपके जीवन में अच्छे दिन, अच्छे चंड, अच्छे पल अब ज़्यादा दूर नहीं है तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा महत्पून है मुझे आप बहुत दिनों से कमेंट्स कर रहे थे कि पंडी जी आप स्विशेर पर एक अलग से वीडियो बनाए मैंने सुचा शाइदा आपके लिए एक अलग से वीडियो बनाया जाए और ये वीडियो मनाने का मकसद सिर्फ यही है कि आपको सही और सकारात्म जानकरी प्रदान की जाए दोस्तों अगर आप अपने जीवन में अभी कोई तकलीफ या परिशानी से गुजर रहे हैं तो स्क्रीन कूपर नमबर चली रहे हैं आप वोट्सप पर अपॉन्मेंट ले अपॉन्मेंट लेकर मुझसे बात कर सकते हैं उसका फीस लाग है दोस्तों जोतिश परामर साथ वहाद से प्राप्त कर सकते हैं जैसे कि गीता में वर्णीत आपको एक शब्द पता होगा या एक वाट के हमेशा पता होता है कर्म करो फल की चीनता मत करो लेकिन हम इस वक्त और इस दुनिया में जो है वो कर्म पर कम ध्यान देते हैं और फल पर जादा द्यान देते हैं तो सबसे पहला संकेत है कि जब भी आपके मन में अपने कर्मों के प्रती अपने कर्मों जो भी काम कर रहे हैं उसके प्रती पून शद्धा और पून समरपन का भाव जागरत हो जाए अर्थात जैसे होता यह है पिक कही बार हम दूसरों की राए से चलते हैं कि भी आप ऐसा कर लो भी आप ऐसा कर लो देदे आप ऐसा कर लो और हम वैसा करते जाते हैं और बस बैसिक चलते जाते हैं पर जब हम खुद हमारे सेल्फ कॉन्फिडेंस से चीजों को समझते हैं और चीजों पर चलना शुरू हो जाते हैं तो सबसे पहला संकेत है दोस्तों कि आप समझ जाएगा कि आपके आने वाले जो दिन हैं आने वाले पल हैं वो अच्छे हैं क्योंकि इस गलती का और इस कर्म के दोशी हम स्वयम होंगे न कि हम किसी अन्य के मार्षण में चलने ज़िए लेकिन ये युग में मार्षण रशन कम और लोग उपयोग जादार करते हैं इसलिए पहला संकेत हमेशा याद रखना है दूसरा संकेत है कि जब भी हमारे अच्छे दिन आएंगे अच्छे पल आएंगे तो वैसे अच्छे लोग हमें मिलना शुरू हो जाएंगे और सर्थ यह है कि अच्छे लोगों की जो पहचान होती वो हमें साथ से नीस्वारत भाव से जूरते हैं उनका भाव आपसे कोई मत मतलप का भाव हुआ आप भी दुख़ी हो गए वह भी दूख़ी हो गया तो दूसरा संकेत ही हमेशा समझना तीसरा संकेत है सपनों में मंदिरों के दर्शन होना कहीं ना कहीं बहुत बड़े सकारत्मर्परिवलतन की और हम आके बढ़ रहे हैं चोधी बात है कि हमारे जो जिनके साथ हमने बच्पन में देखे हैं, खेले हैं, बड़े हुएं, अगर वो पूरवज हमारे सपनों में आते हैं, तो पहली बात तो उनका आशिरवाद हैं, इसे पितर दोश के और आप बिल्कुल ना समझे कि हमें पितर दोश है, तो इस तरह कर सपने आते हैं, ऐसा बि तो ये भी एक सूप संके थे, जिससे की आपके जीवन में सखारकन के परिवर्टान आने वाला है, तो इसके अलावा दोस्तो है, अपनी मा के दर्षन करना, सपने में, अगर मा के पिता के दर्षन करना, ये बहुती सखारकमक चीजे हैं, अच्छे दिन आनों के ये, तो अ लाइक कर शेयर कर रिकमेंट सकरें और नमस्ट जुआ है